कल यानि की 20 नवेंबर को उत्तर प्रदेश की 9 सीटों पर उप्चिनाफ हुए थे लेकिन उप्चिनाफ के दौरान कुछ ऐसी तस्वीरे सामने आई जुसने प्रदेश का मौहौल और भी जादा गर्मा दिया कानपुर की सीसा माउ सीट पर मतदान के बीच समाजवादी पाती के राष्ट अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पुलीस प्रशासन पर वोटिंग को बाधित करने कारोप लगाया था अखिलेश यादव ने सोशल मीडिय प्लाटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो भी शेयर किया था जुसमें दो सब इंस्पेक्टर लोगों से आईकाज मांगते हुए दिखाई पर रहे थे लेकिन बवाल यहाँ थमा नहीं असली बवाल तो बुर्के पर शुरू हुआ बीजेपी हो या एसपी सब बुर्का बुर्का जब रहे हैं सवाजवादी पाठी का आरोप है कि बुद्वार को भी उपचुनाव के दौरान कई विधान सभास सीटों पर पुलीस मुस्लिम महलाओं के हिजाब और बुर्का उतरवा कर आईकाट चेक करती नजर आई जबकि ये अधिकार सर्फ चुनाव अधिकारियों का होता है खर आपको बता दें कि बीजेपी जहां बुर्के में वोट देने आ रही मुसलिम महलाओं को बुर्का हटा कर चेकिंग करने के पक्ष में बयान दे रही है तो वहीं समाजवादी पाची को बुर्का और नकाब पे वोट देने आ रही महलाओं को पुलीस द्वारा चेकिंग करने पर एतरास है लेकिन इसके बावजूद भी वोटिंग के दिन पुलीस द्वारा वोटर आईडी कार्ड की जांच करते हुए कई वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो के वाइरल होने पर बीजेपी नेताओं की भी बयान अब सामने आ रहे है बीजेपी नेताओं का कहना है कि अखिलेश यादव को हार का डर सतारा है जब मुसलिम महलाएं पासपोर्ट बनाने जाती हैं तो क्या चेहरा नहीं दिखाती है क्या तब भी अखिलेश यादव सवाल करते हैं सुनी शिया या फिर मौलाना मौलवी का परिवार सभी पासपोर्ट बनवाते हैं उस समय क्यूं हंगामा नहीं होता बैंक में खाता खुलवाए तब भी आपको चेहरा दिखाना पड़ता है जब एरपोर्ट पर जाते हैं तो बुर्का हटा कर चेकिंग होती है चेहरा दिखाना होता है फिर अखिलेश यादव इतना हंगामा क्यूं कर रहे हैं ये लगतार भारते जुनता पाची के सवाल है अब समाजबाती पाची का कहना है कि अगर 23 नवेंबर को नतीजे स्पी के पक्ष में नहीं आएंगे तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा स्पी चुनाव में धानली का आरोप लगा कर सुप्रीम कोर्ट से हस्तक्षेप की मांग कर सकते है वहीं अगर आप एग्जिट पोल की तरफ देखें 23 नवेंबर को हो जाएगा फिलाल इस वीडियो में इतना है लेकिन इस पर आप क्या सूचते हैं कॉवन सेक्ष्ट में आपकी राह जरूर शेयर कीचे देखते रहे हैं एवी पी लाइप